हेलो एंड welcome दोस्तों, geeklappy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप एक बजट laptop ढूंढ रहे हैं, अगर आप एक सेकंड हैंड या refurbished laptop की तलाश में हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, geeklappy आपके लिए सस्ते और अच्छे laptop लेके आता रहता है। हमारे बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं, हर एक मॉडल के ऊपर अगर आपने नहीं देखे तो आप उसको देख सकते हैं। दोस्तों हमारे पास 9000 से शुरू होते हैं laptop और 50-60 हज़ार तक laptop अवेलेबल है। जी हाँ दोस्तों, आपको याद दिला दूं कि geeklappy सिर्फ और सिर्फ एक ग्रेड वाले laptop सेल करता है। हम लोग रिपेयर किए हुए या रीपेंट किए हुए या स्टिकर चिपकाए हुए laptop नहीं सेल करते। जी हाँ दोस्तों, इस पे मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि जो रिपेयर है वो क्या है, स्टिकर वाले, रीपेंट वाले, ये सब चीज़ें क्या होती है, उसके मैं लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको पता चलेगा कि ये सब चीज़ें होती क्या है। तो दोस्तों हम सिर्फ और सिर्फ एक ग्रेड वाले laptop सेल करते हैं ताकि वो बिना कोई प्रॉब्लम आए सालों साल तक चलता रहे। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ढेर सारे laptop. फटाफट एक के बाद एक laptop दिखाता हूँ और साथ में जो है आपको बताता हूँ उसकी कॉन्फ़िगरेशन और जो है उसकी कंडीशन। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले एचपी से। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे ब्रांड न्यू कंडीशन में मेरे पास एक laptop अवेलेबल है। कंज्यूमर सीरीज़ का laptop है, एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में, जैसे कि बॉक्स से निकालते हैं ना वैसी कंडीशन में है। साथ में ऑफिशियल एचपी की सेवन मंथ्स की वारंटी रिमेनिंग है, इसमें बाकी है सात महीने की वारंटी। ये अमेज़ॉन पे थर्टी एट थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड के बीच में मिलता है। ये है आई थ्री इलेवन जनरेशन, इसमें एट जी बी का रैम है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी स्टोरेज है, साथ में वन टी बी की हार्ड ड्राइव भी है इसके अंदर। फोर्टीन इंच का ये laptop है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही अच्छी कंडीशन में है, एकदम लाइक ब्रांड न्यू। पर दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ मेरे पास एक ही पीस अवेलेबल है, तो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। ये सिर्फ ही सिर्फ एक ही एक ही पीस मेरे पास अवेलेबल है। चलिए अब आपके लिए मैं लेकर आया हूँ एक और laptop, Dell Latitude seven four eight zero. जी हाँ दोस्तों, इसकी कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो ये है आई सेवन सिक्स जनरेशन। जी हाँ दोस्तों, I seven six generation, eight G B का रैम है और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी स्टोरेज है। बहुत ही कड़क और मिंट कंडीशन में आपको ये laptop मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पीछे से भी। तो ये laptop भी हमारे पास अवेलेबल है, डेल लैटिट्यूड। दोस्तों डेल लैटिट्यूड सीरीज़ जो है वो बहुत ही अच्छी सीरीज़ है और उसके laptop जल्दी ख़राब नहीं होते और वो एक कमर्शियल बिजनेस सीरीज़ है, तो उसमें आपको जो है प्रॉब्लम भी नहीं आते।
चलिए एक और laptop आपके लिए लेकर आया हूँ, Dell E five four five zero. ये आपका बजट laptop है। अगर कोई चौदह पंद्रह हज़ार के रेंज में ढूंढ रहा है तो उसके लिए ये Dell Latitude E five four five zero, I five fifth generation है, एट जी बी रैम मिल जाता है और sorry four G B RAM मिल जाता है और पाँच सौ जी बी का हार्ड डिस्क मिल जाता है। यही laptop अगर आप एट जी बी रैम और two fifty six G B S S D के साथ चाहिए तो उसमें भी आपको मिल जाएगा। कंडीशन आप देख सकते हैं यहाँ पर, इसमें आपको सारे पोर्ट मिल जाते हैं, V G A, H D M I, U S B, उसके बाद जो है आपको यहाँ पर ऑडियो जैक के लिए मिल जाता है, साथ में आपको मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी मिल जाता है। तो अच्छा laptop है, बजट laptop है। चलिए आपके लिए और एक लेकर आया हूँ। यहाँ पे है हमारे पास डेल लैटिट्यूड 5490। अगर किसी को हाई कॉन्फ़िगरेशन में जाना है तो उसके लिए है Intel i five eight generation, eight G B RAM है और two fifty six G B S S D है। दोस्तों याद रहे सारे laptop अपग्रेडेबल है। अगर आपको इसमें ज़्यादा रैम चाहिए या ज़्यादा एस एस डी स्टोरेज चाहिए तो हम आपको अपग्रेड करके भी देते हैं। तो आप ऐसा नहीं सोचिए कि सिर्फ आठ जी बी और सोलह, आठ जी बी और टू फिफ्टी सिक्स के साथ है, सोलह जी बी और पाँच सौ बारह के साथ भी आपको मिल जाएगा। तो कंडीशन आप देख सकते हैं, एकदम लाइक ब्रांड न्यू कंडीशन में मिल जाएंगे। हल्के फुल्के स्क्रैचेस रहेंगे क्योंकि ये रिफर्बिश्ड है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद आपके लिए लेकर आए एक शानदार laptop. पूरी डिटेल वीडियोस भी अवेलेबल है, सारे जितने भी laptop दिखा रहा हूँ उन सब की डिटेल वीडियो अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी मॉडल के साथ, और आपको जो है अगर उसको ख़रीदना है तो आप उस पर क्लिक करके पूरी वीडियोस देख सकते हैं। दोस्तों ये है एचपी का elite book eight thirty G six, I five eight generation, eight G B RAM है, two fifty six G B S S D है। इसमें साथ में आपको फिंगर का भी ऑप्शन दिया गया है, आप अपने फिंगर से अनलॉक कर सकते हैं पासवर्ड। और साथ में जो है फुल एच डी डिस्प्ले है। यहाँ पर आपको audio jack, U S B port, H D M I port, ethernet port, type C port, उसके बाद जो है मेमोरी कार्ड का स्लॉट, एस सी स्लॉट सब मिल जाता है यहाँ पे। 13.3 इंच का लाइट वेट और बहुत ही शानदार मेटल बॉडी के साथ आपको ये laptop मिल जाता है। तो इसमें भी बहुत सारी मॉडल है, एट थर्टी जी सिक्स है, एट फोर्टी जी सिक्स है, एट फोर्टी जी फाइव है, ये सारे मॉडल हमारे पास अवेलेबल है। दोस्तों उसके बाद हमारे पास है लैटिट्यूड सीरीज़ का सेवन फोर नाइन ज़ीरो, ये है आई सेवन एट जनरेशन। अगर किसी को आई सेवन में जाना है तो उसके लिए है seven four nine zero i seven eight generation. अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच में है तो आपके लिए ये laptop है। I core i seven eight generation, eight G B RAM और two fifty six G B S S D storage है, फुल एच डी स्क्रीन है, बहुत ही अच्छी कंडीशन में आपको laptop मिल जाते हैं।
तो दोस्तों ये सारे जो मॉडल मैंने आपको बाद में दिखाए उन सब की क्वांटिटी हमारे पास अवेलेबल है, आपको जितनी भी क्वांटिटी चाहिए उतनी मिल जाएगी। दोस्तों और एक laptop है एचपी का 15.6 इंच वाला, ये कंज्यूमर सीरीज़ है और सिर्फ एक ही laptop है, जो पहला आएगा उसे मिल जाएगा। 15.6 इंच का स्क्रीन है, Intel i five fourth generation, eight G B RAM और वन टी बी का हार्ड ड्राइव है। साथ में आपको फिंगर सेंसर मिल जाता है और नंबर नंबरिकल जो है आपको कीबोर्ड भी मिल जाता है नंबर्स के साथ, और अच्छी कंडीशन में है। तो अगर आपको ये भी चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे लैपटॉप्स, और भी बहुत सारे laptop अवेलेबल है, बट एक ही वीडियो में जो है आप बोर हो जाएंगे, तो धीरे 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 करके हम जो है सेपरेट सिंगल सिंगल वीडियो बना के यूट्यूब पर डालते हैं। अगर आप चाहें तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और साथ में कंप्यूटर ट्रबल शूटिंग के ऊपर भी अगर आप वीडियोस देखना चाहते हैं, आपका कंप्यूटर हैंग हो रहा है, आपके कंप्यूटर में वाईफाई नहीं चल रहा है, आपका कंप्यूटर जो है स्लो चल रहा है, उसको अपग्रेड करना है, या आपके पेन ड्राइव में वायरस आने की वजह से पेन ड्राइव का डेटा लॉस्ट हो गया है, तो इस सब में क्या करना है, ये सारी चीज़ें हम लोग जो है वीडियोस डाले हुए हैं, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब खुश रहिए।